हेलो बच्चों, अब हम सेकेंड चैप्टर पढ़ेंगे मैप, जो आपका सोशल साइंस का है। तो मैप जो होता है, क्यों हमें मैप की इतनी नीड हुई? जब हमारे पास ग्लोब है तो हमने मैप क्यों यूज़ किया? अब आप देखेंगे जो ग्लोब होता है वो आपको गोल तरह का होता है, तो उसमें हम क्या करते हैं कि सारी चीज़ें एक साथ नहीं देख पाते हैं हम लोग उस पर, कि अगर हमने कुछ देखा हम उसे घुमाएंगे कि अच्छा इस स्टेट में ये है, यहाँ पे, यहाँ पे रिवर्स है, यहाँ पे माउंटेन्स है, यहाँ पे ये वाली कंट्री है, तो वो घुमाना पड़ता है हमें ग्लोब को, तो काफ़ी प्रॉब्लम आती है। ऐसे हम इजीली हम अब कुछ समझ नहीं पाते हैं हम ग्लोब को देखकर। और मैप जो होता है वो मैप पूरा फ्लैट होता है, आप उसे पूरा बिछा कर आराम से सारी देख सकते हो कि कौन सी जगह कहाँ पर है। अब बड़े-बड़े जो, जो सी आई डी वगैरह जो होते हैं, सी बी आई वाले होते हैं, तो वो वैसे ही मैप यूज़ करते हैं, प्लेन मैप यूज़ करते हैं कि कहाँ पे, कहाँ पे कौन सी, वो इरप्शन हो रहा है, कौन किसी पे गलत काम कर रहा है, तो सारी जो उनके पास इंफॉर्मेशन होती है वो एक मैप के ऊपर ड्रॉ करते हैं जिससे उनको इजीली मालूम हो जाए। ओके, अब आता है अ ड्राइंग और plane of the surface of the earth that shows countries, मतलब कि जो प्लेन टाइप का होता है जिसमें कंट्रीज हमें शो होती हैं, रिवर्स हमें मालूम होती है, माउंटेन्स हमें उसमें दिखते हैं, रोड्स हमें, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमें मैप के ऊपर हमें ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन एक ग्लोब के ऊपर ड्रॉ होगी, आप नहीं कर पाओगे ग्लोब के ऊपर, क्योंकि वो कभी आधा वहाँ जाएगा आधा उधर जाएगा, तो वो हमें आसानी नहीं होगी उस पर ड्रॉ करने की, इसीलिए हमें मैप की ज़रूरत पड़ी थी। जो ग्लोब है, globe is a small model of earth, कि वो स्मॉल है, एक मॉडल की तरह है, तो उसमें काफ़ी क्या क्या डिफिकल्टीज आती हैं। क्या डिफिकल्टीज आती हैं? It's difficult to carry around. अब आप देखो कि ग्लोब को उठा के आप हर, हर जगह आप लेके जा सकते हो नहीं ना, आप क्या करते हो, मैप को फोल्ड कर लोगे, अपने पॉकेट में रख लोगे, तो इजीली आप उसको कहीं भी ले जा सकते हो, लेकिन ग्लोब को नहीं ले सकते। लैक ऑफ डिटेल इंफॉर्मेशन, मैंने आपको बताया कि उसमें कमी होती है, इंफॉर्मेशन नहीं हमें पूरी अच्छे से मिल पाती है, हमें कंफ्यूज रहते हैं सब। Can not show entire each on one, मतलब हम एक बार में पूरे ग्लोब को हम किसी को नहीं दिखा सकते। मैंने आपको बताया अगर कुछ भी हमें देखना, अगर हमें मान लो यहाँ पे ये कंट्रीज दिख रही हैं, एशिया की, यूरोप की, सारी कंट्रीज हमें दिख रही हैं, लेकिन पीछे की जो कंट्री है वो नहीं दिखाई देंगी, वो क्योंकि वो गोल है तो दिखाई नहीं देंगी। अगर, अगर मैप होगा तो हम सारी कंट्री को एक बार देख लेंगे, तो ये सारी कमी आती है, इसीलिए ग्लोब की जगह हमें मैप को हमें अच्छा लगा, तो इसलिए मैप लेकर आए थे। People who create maps are called cartograph, मतलब जो, जो ये मैप को लेके आया था उसका नाम उस, वो था cartographer. A book of maps is called an atlas. अब एटलस क्या होती है आपके लिए, बहुत छोटी क्लास में, फिफ्थ क्लास में, तो अभी एटलस के बारे में आपको मालूम नहीं होगा, तो मैं आपको बताती हूँ। अगर बहुत सारी बुक होती, एक सॉरी एक बुक होती है जिसके अंदर पूरा मैप ही मैप होते हैं, तो उसको बुक को बोलते हैं एटलस। अब हम उस बुक को ऐसे नहीं बोलेंगे कि मैप की बुक लेकर आओ, मैप की बुक नहीं बोलते हम, क्या बोलते हैं उसको, एटलस बोलते हैं। याद रखिएगा, जो मैप की बुक होती है, उस जिस पूरी बुक में मैप ही मैप होते हैं, उस बुक को हम क्या बोलते हैं, एटलस बोलते हैं। ये तो हो गया आपका मैप, मैप का इंट्रोडक्शन। आई थिंक आपको मैप के बारे में अब नॉलेज मिल गई होगी कि हमें मैप क्यों ज़रूरी है। अब आता है आपका टाइप्स ऑफ मैप। अब टाइप ऑफ मैप में क्या है, we use map for various purposes, मतलब अलग अलग पर्पस के लिए हम मैप को यूज करते हैं। They help us to know the distribution of population, transport, natural resource, soil, forest and density of rainfall of a region. अब देखिए क्या हुआ, अगर मान लो ये इंडिया का, ये देखिए इंडिया का मैप, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है तो सॉरी, तो ये मान लो इंडिया का मैप है। अब मुझे इस मैप के अंदर यहाँ पे एक सिंबल, हम एक सिंबल से बना लेंगे कि अगर मान लो मुझे ट्रांसपोर्ट के बारे में बताइए, मैं यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लिख दूंगी, यहाँ पे नेचुरल रिसोर्स लिख दूंगी, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया नेचुरल रिसोर्स के बारे में और ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो ये यहाँ पे हम सिंबल की सिंबल कैसा, इसमें मैं इसमें मैं ऐसे लिख लूंगी, सिंबल बना लूंगी कोई सा भी, और नेचुरल रिसोर्स में होंगे उसमें बारिश दिखा दूंगी आपको। और यहाँ पे मुझे शो करना पड़ेगा, यहाँ मैंने बारिश शो कर दी, यहाँ पे मैंने एस लिख दिया, तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पर मैंने ट्रांसपोर्ट और यहाँ पे मेरे नेचुरल रिसोर्स है। तो काफ़ी तरह हम यूज़ करते हैं मैप को, क्या कैसे भी यूज़ करते हैं। फॉरेस्ट कि कहाँ सबसे ज़्यादा पूरी इंडिया में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट का कहाँ पर है, और डेंसिटी मतलब डेंसिटी कहाँ पे सबसे ज़्यादा रेनफॉल, बारिश कहाँ होती है पूरी इंडिया में, तो अरुणाचल प्रदेश में, केरला में, यहाँ पर मतलब बहुत बारिश होती है हमारी कंट्रीज में, इंडिया के जो स्टेट्स हैं। There are several types of map. अब देखिए मैप्स जो होते हैं वो है एक टाइप का मैप होता है, मतलब बहुत सारे मैप्स होते हैं, बहुत डिफरेंट टाइप्स के मैप्स होते हैं। जैसे कि मैप्स शोइंग बाउंड्रीज, हमें बाउंड्रीज शोइंग करता है कंट्रीज की, स्टेट की, इंपॉर्टेंट सिटीज जो होती हैं are known as political map. जो पॉलिटिकल मैप में हमें ये सब चीज़ें शो होती हैं, कंट्रीज, स्टेट, इंपॉर्टेंट सिटीज, इसे हम बोलते हैं political map. Map showing natural feature, natural feature कौन कौन से होते हैं, जैसे कि आपके जो लैंड पे होते हैं कौन कौन से माउंटेन्स हो गई, रिवर्स हो गई एंड प्लेन्स हो गए आपके, are known as physical map. वो कहाँ पे शो होते हैं आपके फिजिकल मैप। एक होता है पॉलिटिकल, एक होता है फिजिकल, ठीक है। अब मैप शोइंग क्रॉप्स, मतलब कहाँ कहाँ पे हमने खेती बाड़ी जो होती है, अनाज कहाँ सबसे ज़्यादा उगता है हमारे जो इंडिया के नॉर्थ, आप ऊपर जाएंगे हिमाचल में, पंजाब में, हरियाणा में, तो यहाँ पर क्या है काफ़ी सारी एग्रीकल्चर होती है, ठीक है। तो ये होता है crops grown on minerals found in various places, मतलब मिनरल्स हमें ज़्यादा कहाँ मिलते हैं, कौन सी स्टेट में मिलते हैं, तो हम सारा एक मैप के जरिए हमें मालूम हो जाता है। ओके, अब फोर्थ पॉइंट आपका आता है, अब मैप फोर्थ पॉइंट आता है map showing rainfall in different areas. मैंने अभी आपको बताया कि इंडिया के मैप में, मान लो आपका इंडिया का मैप है, इंडिया के मैप के अंदर बहुत सारी रेन्स कहाँ पे होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट एरियाज जो हमें मेंशन करते हैं कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है। फिफ्थ मैप शोइंग, क्या शोइंग करता है, रोड्स, रेलवेज, मतलब कहाँ पे हमारे रेलवेज के ट्रैक डले हुए हैं, एयरलाइन रूट्स जो होते हैं वो सारे मैप्स के अंदर। अब जो ये जो एयरप्लेन, जो एरोप्लेन उड़ाते हैं उनको थोड़ा ना पता कि कौन सा एरिया कहाँ जाएगा, तो वो मैप फॉलो करते हैं। तो उनको पहले जब ये वो ट्रेनिंग दी जाती है तो मैप के अकॉर्डिंग ही ट्रेनिंग दी जा, जा मतलब उनको मैप के ज़रिए ही ट्रेनिंग मिलती है कि आपको एयर कहाँ पे से कहाँ लेके जाना है, दूसरी कंट्री से, या फिर एक स्टेट टू स्टेट अगर आपको एयरप्लेन अपना एरोप्लेन लेके जाना है तो कैसे आप रास्ता देखेंगे, रोड्स कहाँ कहाँ होंगे, रेलवेज कहाँ कहाँ होंगे, तो सारे हमें वो मैप्स के ज़रिए शो होते हैं। नेक्स्ट आता है लैंग्वेज ऑफ मैप्स। अब आप देखिए लैंग्वेज सिंबल ही होते हैं बने, तो सिंबल देखे ना पे एवरी मैप हैज़ कलर, हर मैप का एक कलर होता है, साइंस होते हैं, सिंबल होते हैं, यही मैप की लैंग्वेज होती है। तो आपको इतना समझ में आ चुका होगा, ये सारा आपका मैप है, टाइप्स ऑफ मैप्स हैं, कौन कौन से टाइप्स होते हैं, और आपका जो लैंग्वेज की जो मैप लैंग्वेज होती है मैप की वो मैंने आपको बता दिया। तो ये तो आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। अब जब पहले इस वीडियो को आप देखिए, समझिए, कुछ समझ में नहीं आएगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। ओके।